नमस्कार दोस्तों, मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने cooking channel cook with Poonam में। दोस्तों, आज हम बनाएँगे मैंगो फालूदा। ये बहुत ही टेस्टी होता है और गर्मियों के लिए तो बहुत ही अच्छी ड्रिंक है। तो चलिए इसको कैसे बनाएँ मैं आपको बताती हूँ। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो इसको लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो सबसे पहले मैंने देखिए आम लिया है, जिसको हमने अच्छी तरह से छील के और कट करके रख लिया। अब इसको एक मिक्सर जार में डालेंगे हम और इसमें हम डालेंगे चीनी। तो चीनी आप अपने स्वाद के अनुसार यूज कर सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर ज़्यादा मीठा खाना है तो थोड़ा ज़्यादा कर दें। हमने इसमें चार चम्मच डाला है और उसके बाद हमने इसमें दूध डाल दिया है। अब इसको अच्छी तरह से हम ब्लेंड कर लेंगे। तो देखिए कितना गाढ़ा सा पेस्ट हमारा तैयार हो गया है। अब हम लेंगे दो गिलास और उसके बाद हम इसमें डालेंगे सब्जा। तो इसको हमने करीब 20 मिनट पहले ही भिगो दिया था। ये बड़ी आसानी से मार्केट में मिल जाता है, या अगर आप नहीं मिलता है तो ऑनलाइन मंगा सकते हैं। अब इसको हमने डाल दिया एक एक चम्मच। अब इसके ऊपर हम डालेंगे सेवई। जो नॉर्मल सेवई हम कभी-कभी बनाते हैं वही सेवई है। इसको हम पहले से इसको उबाल लिया था, इसको बिना भूने ही उबाल लेना है। अब हमने देखिए डाल दिया इसमें दोनों में सेवई। उसके बाद हमने इसमें ऊपर से डाल दिया थोड़ा सा रोज़ सिरप, दोनों में एक डेढ़ डेढ़ चम्मच डाल देंगे। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे जो हमारे टूटी फ्रूटी है उसको हम डाल देंगे ताकि थोड़ा सा देखने में अच्छा लगे। तो रेड कलर डाल दिया है, थोड़ा सा ग्रीन कलर डाल देंगे। और उसके बाद हम दोबारा जो हमने पीस के रखा था मैंगो उसको डाल देंगे। और फिर हम सेम प्रक्रिया अपनाएँगे। पहले हम इसके ऊपर दोबारा सेवई रखेंगे। गिलास जिस हिसाब से हो आप उसी हिसाब से सर्व कर सकते हैं। फिर हम ऊपर से सब्जा डाल देंगे और सेम तरीके से हम वही टूटी फ्रूटी और मैंगो का जो पल्प है और सिरप है सबको दोबारा जिस तरह से हमने नीचे बनाया है उसी तरफ से हमने एक बार ऊपर से फिर से इसको कर देना है। अब हमने भर दिया ऊपर से जो मैंगो का हमारा सिरप था उसके ऊपर से, और फिर हम इस पे सजा देंगे। तो थोड़े से कटे हुए हमने आम डाल दिए हैं ऊपर से। फिर हम इस पे ऊपर से टूटी फ्रूटी डालेंगे दोनों कलर की, और उसके बाद हम इस पे थोड़े से काजू बादाम डाल देंगे और फिर हम ऊपर से थोड़ा सा रोज़ सिरप डाल के और इसको गार्निशिंग कर देंगे। तो देखिए कितना बेहतरीन बना है और इसको आप ठंडा करके खाएं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे इसी तरह के एक बहुत ही बेहतरीन रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।